नमस्कार दोस्तों, PcMobiTech के एक और नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं PUBG Mobile के बैन के बारे में। दोस्तों, कुछ ही समय पहले PUBG Mobile ने फेसबुक पर अनाउंस किया है कि वो PUBG Mobile को अब 30 अक्टूबर से इंडिया के लिए अपने सर्वर का एक्सेस बंद करने जा रहे हैं। दोस्तों, PUBG Mobile India में 2 सितंबर 2020 को बैन किया गया था, जिसके बाद यह गेम गूगल प्ले स्टोर और एप्पल ऐप स्टोर से हटा दिया गया था। लेकिन PUBG Mobile के सर्वर पहले की तरह ही वर्क कर रहे थे, जिससे जिन लोगों के मोबाइल में यह गेम पहले से था वो लोग बड़ी ही आसानी से ये गेम खेल पा रहे थे। साथ ही साथ कई लोग PUBG Mobile की ऑफिशियल साइट से भी इस गेम को डाउनलोड करके खेल रहे थे। मैंने अपने पिछली वीडियो में इसके बारे में बात की थी कि जब टिकटॉक बैन हुआ था तो टिकटॉक ने अपनी सर्विस इंडिया में खुद ही बंद कर दी थी, लेकिन PUBG Mobile ने ऐसा नहीं किया और पूरी तरह से रूल्स फॉलो नहीं किए। अब शायद गवर्नमेंट ने उनसे डायरेक्ट कांटेक्ट किया है और उन्हें अपने सर्वर का एक्सेस इंडिया के लिए बंद करने को बोला है। इसी वजह से PUBG Mobile ना चाहते हुए भी सर्वर का एक्सेस इंडिया के लिए बंद करना पड़ रहा है। लेकिन अभी निराश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि PUBG Mobile अपनी पूरी कोशिश में लगा है कि कैसे भी करके यह गेम इंडिया में वापस लाया जा सके। इसीलिए कुछ दिन पहले PUBG Mobile ने लिंक्डइन पर इंडिया के लिए एक कॉर्पोरेट डेवलपमेंट डिवीजन मैनेजर की जॉब पोस्ट की थी, जो कि इंडिया में PUBG Mobile के सभी वर्क को मैनेज कर सके। यानी PUBG Mobile India में अपना एक ऑफिस खोलने की तैयारी में है और भविष्य में हमें PUBG Mobile का इंडियन वर्जन जरूर खेलने को मिलेगा, और वो भी इंडियन सर्वर्स के साथ। दोस्तों, आपके क्या विचार हैं इसके बारे में कमेंट करके बताइएगा, और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।